नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल दोस्तों। Bigg Boss season 16 के घर के अंदर सुबह सुबह Priyanka चहर चौधरी को मिला Sumbul तौकीर खान का साथ और निकाले Sumbul और Priyanka ने यहां पर Shalin भनोट के आंखों से आंसू। जी हां, सुबह सुबह हुई Priyanka और Shalin के बीच में बड़ी लड़ाई चीनी को लेकर, और इस लड़ाई में Priyanka का साथ दिया दोस्तों Sumbul तौकीर खान ने, और Sumbul ने अर्चना की बात को मानकर यहां पर पूरी तरह से जवाब दिया है दोस्तों, यहां पर किसी और को नहीं बल्कि Shalin को। किस तरह से हुआ और कैसे हुआ, ये सारी की सारी बातें आप सभी दर्शकों को बताएंगे दोस्तों आज के खास रिपोर्ट में। लेकिन इससे पहले अगर अभी तक आपने हमारे YouTube channel Quick Tv News को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है दोस्तों, तो सबसे पहले Quick Tv News को आप सब्सक्राइब कर लें। बेल आइकन के घंटे को नहीं दबाया दोस्तों तो बेल आइकन के घंटे को आप जरूर दबा लें। आपको बताना चाहते हैं अर्चना गौतम जो है जब से वापस आई है तब से Sumbul तौकीर खान ने अपना गेम जो है वो बदल लिया है। और यहां पर सुबह सुबह जो है Priyanka और Shalin के बीच में बड़ी लड़ाई होती है चीनी को लेकर, क्योंकि टीना एंड Shalin जो है गंदी हरकत करते हुए चीनी छुपा देते हैं और चीनी जो है Priyanka को चाहिए होता है सुबह सुबह के वक्त में। और इसी बात को लेकर Shalin और Priyanka आ, मतलब Shalin और Priyanka जो है एक दूसरे से भिड़ते हैं, जहां पर एक बार फिर Shalin भनोट जो है मजाक बनाते हुए दिखाई देते हैं। यहां पर किसी और का नहीं बल्कि आपको बताना चाहते हैं, यहां पर किसी और का नहीं बल्कि Priyanka का, अंकित का। तो आपको बताना चाहते हैं इसी बातों बातों में यहां पर बहुत बड़ी लड़ाई होती है और Shalin को यह लग रहा था कि आ, मतलब टीना और जो Sumbul है वो उनके साथ होंगी, लेकिन इस बार Sumbul ने नहीं दिया दोस्तों यहां पर Shalin का साथ। Sumbul ने Priyanka का साथ दिया और Priyanka का साथ देते हुए वो लोग जो हैं जबरदस्त तरीके से एक दूसरे के साथ हंसते हुए नजर आए। और इस बात से यहां पर मिर्ची लगी है दोस्तों Shalin भनोट को। Shalin भनोट के आंखों से आंसू निकल गए, क्योंकि Shalin को ऐसा लग रहा था कि यहां पर आ, मेरी लड़ाई Priyanka के साथ हो रही हो तो पूरी तरह से वो झुंड में वो खेलेगा, झुंड पे जो है वो वार करेगा, यहां पर किसी और पर नहीं बल्कि आपको बताना चाहते हैं यहां पर झुंड पर वार करेगा, किसी और पर नहीं, Priyanka पर। लेकिन ऐसा तो बिल्कुल भी नहीं हुआ। जी हाँ, या ऐसा बिल्कुल भी नहीं हुआ, जिस वजह से यहां पर बुरी तरह से बुरी मिर्ची लगी है यहां Shalin को। अब इसके साथ ही साथ यहां पर जो Shalin भनोट के ग्रुप वाले जितने भी हैं वो लोग जो हैं Shalin भनोट को लगातार पिन कर रहे थे Priyanka के खिलाफ लड़ने को। और Shalin भनोट के पास तो दिमाग वैसे भी नहीं है और Shalin भनोट बिना मुद्दा का जो है लड़ रहे थे सुबह सुबह Priyanka से। और ये बात जो है अच्छी तरह से समझ चुकी थी यहाँ Sumbul. और Sumbul ने इस तरह से दिया दोस्तों यहाँ पर साथ किसी और का नहीं बल्कि Priyanka का। तो ये बड़ी बात जो है वो निकलकर सामने आ रही है। आज के खास रिपोर्ट में बस इतना ही। तब तक के लिए बने रहे हमारे यूट्यूब चैनल के साथ। Quick Tv News की रिपोर्ट। यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है दोस्तों तो चैनल को आप सब्सक्राइब करना ना भूलिए बिल्कुल भी। आज के खास रिपोर्ट में बस इतना ही। चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन के घंटे को नहीं दबाया दोस्तों तो बेल आइकन के घंटे को आप जरूर दबा लें।